आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हेलो फ्रेंड्स, तो हमें इस क्वेश्चन में एरर स्पॉट करना है और ये question spot the error topic से है। बेसिकली हमें इसमें तीन पार्ट्स दिए गए हैं, part A, B and C, और हमें देखना है कि कहाँ पर ग्रामेटिकल एरर है। अगर हमें लगता है कहीं भी नहीं है तो हम option choice D no error choose कर देंगे। तो आइए चलते हैं, एग्जामिन करते हैं सेंटेंस को। काफ़ी छोटा सा सेंटेंस है। सेंटेंस कहता है these display, जिसका मतलब है कि किसी प्लूरल सब्जेक्ट की बात हो रही है और वो कुछ डिस्प्ले कर रहा है, कुछ दिखा रहा है। पार्ट बी कह रहा है द एंड पार्ट सी कह रहा है रिमार्केबल वैरायटी। तो कोई चीज़ है जो दिखा रही है क्या? रिमार्केबल वैरायटी, काफ़ी अच्छी वैरायटी दिखा रही है, डिफरेंट चीज़ें दिखा रही है, तो वैरायटी दिखा रही है। ऑल राइट, तो हमें एरर ऑलरेडी मिल चुका है। एरर कहाँ है? पार्ट बी में, जो कि दी आर्टिकल को ले रहा है। दोस्तों यहाँ पर प्रॉब्लम ये है कि हम बात कर रहे हैं किसी चीज़ की जो डिस्प्ले कर रही है रिमार्केबल वैरायटी, तो हम रिमार्केबल वैरायटी के आगे बेसिकली हम वैरायटी के साथ यहाँ पर आर्टिकल लगा रहे हैं, राइट। और वैरायटी यहाँ पर क्या है? सिंगुलर है, और हम वैरायटी की कोई पर्टिकुलर वैरायटी की बात नहीं कर रहे हैं। हम आर्टिकल दी कब लगाते हैं? जब हम पर्टिकुलरिटी की बात कर रहे हो किसी चीज़ की, जब हम इसके पर्टिकुलर होने की बात नहीं कर रहे हैं तो हम दी भी नहीं लगाएंगे, क्योंकि वैरायटी पर्टिकुलर नहीं होती है। यहाँ पर बस नॉर्मल वैरायटी टर्म यूज़ करी गई है, उसकी स्पेशलिटी नहीं बताई है, तो इसीलिए हम दी आर्टिकल का यूज़ नहीं करेंगे। हम किस आर्टिकल का यूज़ करेंगे? हम ए का यूज़ करेंगे, जो कि काफ़ी जेनेरिक चीज़ें दिखाता है, काफ़ी नॉर्मल चीज़ें दिखाता है और सिंगुलैरिटी की तरफ भी जाता है। तो यहाँ पर दी की जगह ए लगाएंगे और हमें हमारा आंसर मिल गया इस क्वेश्चन का। Thank you so much for watching the video.
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, I I T, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स 8400400400 पर।